सब कुछ बदल दिया, एकदम घटिया सर्विस बना दिया। 20 तारीख के बाद ऑर्डर मत लगाना, नहीं तो आपको 10-12 दिन के अंदर ही आपको पे करना पड़ेगा। वेल गाइस, एक बहुत ही बड़ा टर्म्स एंड कंडीशन में चेंजेस आया है Amazon pay later के, ठीक है। तो इसको आप जाने बिना Amazon pay later को यूज ही मत करना, ठीक है। मतलब दो ही ऐसी एनबीएफसी है जो कि Amazon pay later को जो है ऑफर करती है, मतलब amazon के साथ उनका टाई अप है और आपको लोन देती है, मतलब आपको Amazon pay later अलाउ करती है। जैसे कि एक एक्सियो हो गया, जो कैपिटल फ्लोट जिसका नाम था वो ए, मतलब एक्सियो हो गया, और एक है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, ठीक है। तो अभी मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि क्या चेंजेस हुआ है। बिना इसको देखे आप जो है ऑर्डर मत लगाना Amazon pay later से। मतलब ऐसा हो जाएगा कि आज ऑर्डर लगाओगे और 3-4 दिन बाद आपको पे करना पड़े, ऐसा हो सकता है, क्योंकि ऐसा मेरे पास कमेंट भी आया है कि मैंने 2 दिन हुआ है ऑर्डर लगाया है और 2-3 दिन के बाद ही मेरे को मतलब पैसे पे करने के लिए बोल रहा है। तो ऐसा हो सकता है क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशन में चेंजेस आ गया है। तो मैं वो डिटेल में बात करूंगा, सभी को ये वीडियो शेयर कर देना ताकि सबको पता चले कि क्या चेंजेस आया है और हमको कब ऑर्डर नहीं लगाना है और कब हमको ऑर्डर लगाना है Amazon pay later का यूज करके, ठीक है। अगर आपने Amazon pay later को अभी तक अप्लाई नहीं करा तो आप अप्लाई कर सकते हो। प्रोसेस के ऊपर वीडियो मैंने बना दिया है, वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, I card पे मिलेगा, एंड स्क्रीन पे मिलेगा। इसके अलावा Amazon pay later के ऊपर मैंने बारीकी में एक एक के चीज के ऊपर वीडियो बनाया हुआ है। तो गाइज यहाँ पे मैंने अपना फोन का स्क्रीन चालू कर दिया है। यहाँ पे मेरे Amazon pay later पे देख सकते हो कितना रुपया है, 29791, मतलब बहुत सारे रुपया है, ठीक है। 30,000 मेरा लिमिट है, ठीक है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ, देखो इसके ऊपर ही हम टैप करेंगे और सीधा सीधा टर्म्स एंड कंडीशन पे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं नीचे चला जाता हूँ। नीचे जाने के बाद यहाँ देख सकते हो मेरा जो लेंडिंग पार्टनर है वो है XEO, A X I O, XEO को क्या है उसका मतलब प्रोनाउंसिएशन जो भी है। तो ये मेरा कंपनी है जो कि था पहले कैपिटल फ्लोट, ठीक है। अब यहाँ पे हेल्प एंड मतलब एफ ए क्यू पे हम क्लिक कर देंगे क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशंस तो यहीं पे मिलेगा। अब यहाँ पे सीधा बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। देखो एक नंबर पे है अबाउट Amazon pay later, मतलब Amazon pay later क्या है उसके बारे में बातें, Amazon pay later availability, Amazon pay later registration, about limit, उसके बाद बहुत सारे हैं। तो यहाँ पे हम 7 नंबर पे देखेंगे पेमेंट पे, यहाँ पे आया है चेंजेस, ठीक है। तो पेमेंट्स पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे सारे सारे के सारे ऑप्शन तो सेम ही है, लेकिन यहाँ पे 2 नंबर पे आप देख सकते हो, 2 नंबर जो है ना, यहाँ पे थोड़ा बहुत बड़ा चेंजेस आया है, बहुत बड़ा चेंजेस। मैं आपको डिटेल में भी समझाऊंगा। सबसे पहले इंग्लिश में क्या लिखा है वो मैं आपको बता देता हूँ। When is my Amazon Pay Later repayment is due, तो ये बता रहा है कि हमारा Amazon pay later ड्यू को मतलब कब है, ठीक है, कब हमको पे करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो for Axio customer purchase made using Amazon Pay Later between 1 and end of the month will have to pay due, will have the due amount calculated on First day of the subsequent calendar month, ठीक है, and will be payable by the fifth day of the same calendar month, ठीक है। तो इसके बाद जो है यहाँ पे एग्जाम्पल भी दे दिया गया है, तो वो मैं सबसे पहले यहाँ पे मैं समझा देता हूँ क्या लिखा हुआ है कि देखो ये है ड्रास्टिक चेंज, मतलब बहुत बेकार सा चेंज है, बहुत ही ज़्यादा भद्दा चेंज है, ठीक है, बेकार लगा मेरे को। ये बता रहा है किसी भी मंथ का, समझ लो अभी चल रहा है क्या नवंबर का महीना, तो नवंबर के एक तारीख से लेकर तीस तारीख मंथ के एंड, मतलब तीस या फिर इकतीस या फिर अट्ठाईस उनतीस, जब कभी भी जो है मंथ एंड हो रहा है, ठीक है, तो मतलब एक तारीख से लेकर मंथ के एंड तक अगर आप कोई भी ऑर्डर लगाते हो तो उसके वेरी नेक्स्ट मंथ, मतलब ये नवंबर है, दिसंबर के एक तारीख को उसका बिल जनरेट हो जाता है, ठीक है। ये एक्सियो की बात कर रहा हूं, तो एक तारीख को बिल जनरेट होने के बाद उसी सेम मंथ मतलब दिसंबर का ही पाँच तारीख को आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब अगर आप समझ लो तीस तारीख को आपने ऑर्डर लगाया नवंबर तीस तारीख को, तो पाँच दिन पहले मतलब पाँच दिन बाद ही आपको पे करना पड़ेगा पाँच तारीख को। अगर नहीं पे करोगे तो आपका जो है यहाँ पे इंटरेस्ट रेट लग जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, आपको जानना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सीधा सतर्क कर देता हूँ कि अगर आपको ऑर्डर लगाना है और आपको एक महीना भी रखना है तो आपको किसी भी मंथ का एक दो तीन चार पाँच तारीख के अंदर ही आपको शॉपिंग करनी है। उसके बाद शॉपिंग करोगे तो आपका जितना देरी से शॉपिंग करोगे उतना कम होता जाएगा। इससे पहले क्या था, इससे पहले था ना मतलब एक से पंद्रह, एक से पंद्रह तारीख के अंदर अगर आप कोई शॉपिंग, कोई भी शॉपिंग करते थे तो वो मतलब नेक्स्ट महीने होता था बिल, नेक्स्ट महीने के पाँच तारीख को। और अगर आप पंद्रह से लेकर मतलब पंद्रह के बाद सोलह से लेकर तीस तारीख के अंदर मतलब मंथ एंड तक अगर कोई भी ऑर्डर लगाते थे तो वो वाला पे आपको नेक्स्ट मंथ नहीं करना पड़ता था, उसके बाद के नेक्स्ट मंथ में ही आपको मतलब उसके बाद के मंथ में ही आपको मतलब पाँच तारीख को पे करना पड़ता था। उस केस में बहुत ज़्यादा टाइम आपको मिल जाता था। लेकिन अभी जो है एक्सियो ने मतलब कैपिटल फ्लोट ने ये भद्दा सा चेंज कर दिया है, तो आप जो है इससे सतर्क रहना। पच्चीस या तीस के आसपास लगा रहे हो तो चार पाँच छः दिन के अंदर आपको फिर से पे करना पड़ेगा, तो ऐसे में कोई भी फायदा नहीं है। अब चलो हम आईडीएफसी बैंक के देखते हैं। देखो, for IDFC customers purchase made between first and fifteenth of the month will have a due date और first EMI date on the fifth day of the next month, and for any purchases between sixteen and till the end of the month the due date और first EMI date will be fifth day of the month next to the subsequent on, ठीक है। अगर आपका जो लेंडिंग पार्टनर है वो आईडीएफसी फर्स्ट है तो आप जो है यहाँ पे कोई भी महीने का या फिर यहाँ पे ले लो जून महीने का एक से चौदह तारीख के बीच में कोई भी ऑर्डर लगाते हो तो आपको जुलाई के पाँच तारीख को पे करना पड़ेगा। और यहाँ से पंद्रह से लेकर जुलाई के एंड तक अगर कोई भी ऑर्डर लगाते हो तो उसको आपको जुलाई में नहीं जुलाई के बाद जो है अगस्त के पाँच तारीख को पे करना पड़ेगा। तो इस केस में आईडीएफसी बैंक ने यहाँ पे बाजी मार दिया है। तो आईडीएफसी बैंक ने अभी तक अपना टर्म्स एंड कंडीशंस को बरकरार रखा है जो पहले था, ठीक है। लेकिन एक्सियो ने अपना नाम भी बदल दिया, अपना ट्रांजैक्शन भी बदल दिया, सब कुछ बदल दिया, एकदम घटिया सर्विस बना दिया, ठीक है। तो कोई भी कोई भी देखो यहाँ पे जो है 20 तारीख के बाद ऑर्डर मत लगाना, नहीं तो आपको 10-12 दिन के अंदर ही आपको पे करना पड़ेगा। तो इस तरह के है ना ढेर सारे Amazon गिफ्ट वाउचर फ्री में अर्निंग करने के लिए कुछ एप्लीकेशन के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां पे साइन अप कर सकते हो। एक एक रेफर के 750 का Amazon गिफ्ट वाउचर अर्निंग कर सकते हो, 500 का Amazon गिफ्ट वाउचर अर्निंग कर सकते हो। तो आपको Amazon गिफ्ट वाउचर फ्री में अर्निंग करनी है, साइन अप करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और साथ ही साथ गाइस इस तरह के है ना ढेर सारे रेफर एंड अर्न के एप्लीकेशंस आ जाते हैं हमारे चैनल पे, बिल्कुल फ्री में अर्निंग हो जाती है। तो अगर आप फ्री में अर्निंग करना चाहते हो, सबसे पहले अपडेट लेना चाहते हो, तो देखो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसे तोड़ डालो, फोड़ डालो, कुछ भी कर डालो, लेकिन सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। बगल में जो टल्ली है ना उसे भी दबा देना ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you, जय हिंद, जय भारत, वंदे भारत।